कोरोना की महमारी से देश को बचाने के लिए हर डॉक्टर मरीजों के इलाज में जुटा है और वो कई दिनों तक शहर में होने के बावजूद अपने घर नहीं जा पा रहे हैं बोपाल के मुख्य डॉक्टर और स्वास सधिकारी डॉक्टर सुधीर देहरिया ने एक मिसाल पेश की है डॉक्टर सुधीर देहरिया की एक फोटो वाइरल हो रही है जिसमें वो अपने घर के बाहर बैट कर चाय पी रहे हैं दरसल ये फोटो इसलिए वाइरल हो रही है क्योंकि सुधेई डेहरिया पाँच दिन बाद अपने घर पर आये हैं और घर के बाहर बैट कर चाय पी रहे हैं डेहरिया की पतनी और उनके बच्चे भी उनसे दूर खड़े नज़र आ रहे हैं उनका परिवार कोरोना वाइरस के दौरान की जाने वाली सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहे हैं ये तस्वीर बता रही है कि कोरोना वाइरस के चलते किस तरह से डॉक्टर डेहरिया लगातार अपनी जूटी कर रहे हैं और समाज के लिए मिसाल बन रहे हैं आपको बता दें कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चहान ने ट्वेटर पर इस तस्वीर को शेर करते हुए लिखा मिलिये डॉक्टर सुधीर डेहरिया से जो भोपाल जिले के सीमेचों हैं सोमवार को वो पांच दिन बाद घर पहुँचे घर के बाहर बैट कर चाय पी घरवालों का हाल चाल लिया और बाहर से ही अच्छत नमन है हमें आप पर गर्व है निउस्टेस्क झाल जिए लिएस्टेस्स